हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो आज मैं, आज का ये वीडियो उन कुछ क्वेश्चन को लेके है। क्वेश्चन ये था कि आप जो कलर बनाते हो वो इतना परफेक्ट कैसे रहता है और कपड़े के ऊपर इतना स्मूथ कैसे चलता है। तो आज की इस वीडियो में मैं वही बताने वाली हूँ या बना के दिखाने वाली हूँ कि आप परफेक्ट कलर कैसे बना सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको एक खाली शीशी इस तरह का तरह की शीशी की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ मैं पेस्ट डाल लेती हूँ ताकि कलर अंदर नहीं जाए। तो देखिए मैंने यहाँ एक नंबर मीडियम, एक खाली शीशी, थोड़े से पानी वाले ड्रॉप एंड ये दो नंबर का ब्लैक जो मैं यूज़ करती हूँ वो वह उसी कलर को बना के आपको दिखा रही हूँ। तो आप ये क्या करोगे, मैंने हाफ लीटर का पहले से ही ब्लैक कलर का जो है प्लास्टिक बॉटल लेके रखा है, उसमें से मैं थोड़ा-थोड़ा करके यूज़ करती हूँ, ठीक है। तो आज मैं इसी में से छोटे वाले शीशी जैसे देख रहे हो आप, इसमें मैं इस सबको mix करके बताऊंगी। तो पहले कि आप जब भी बोलते हो कोई कि मीडियम मिलाऊं या पानी मिला दूं या पानी कितना मिलाऊं, मीडियम कितना मिला दूं, तो वो मैं पहले क्लियर कर लूँ। मीडियम देखिए, जैसे मैं हाथ पे इसको निकाल के ही आपको दिखा देती हूँ। देखिए मीडियम कितना थिक होता है। अगर आप इसको, एक तो कलर गाढ़ा रहता ही है, अगर आप उसमें मीडियम डायरेक्ट मिला के उसको शेक करोगे और फिर उसको चाहोगे कि मैं नीब से खींचूं, पॉसिबल ही नहीं है कि चलेगा, नहीं चलेगा। वो कपड़े पे भी डिपेंड करता है कि आप कपड़ा कौन सा यूज़ कर रहे हो। अगर आप वैसा कपड़ा यूज़ कर रहे हो जो जिस पे कलर ज़्यादा स्प्रेड होता है तो उस पर तो ये चल जाएंगे मीडियम मिला के, लेकिन जो कपड़े थोड़े से मोटे होते हैं और जल्दी कलर को ऑब्जर्व करते हैं उस पर नहीं चल पाएंगे। मैं यहाँ, यहाँ ये क्लियर कर रही हूँ ताकि आप इस बात को समझो, पानी कहाँ mix करना है और नहीं mix करना है। तो देखिए, तो इस बॉटल में मैंने छोटा सा होल करके रखा है कलर बाहर निकालने के लिए। तो आप पहले छोटे वाले बॉटल जो है, शीशी जो है उसमें आप हाफ लगभग भर लो, कलर भर लो। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे भर के, मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आप लोग को हल्का हो समझने में, कलर mix करने में और उसको चलाने में। देखिए मैंने दोनों लिया है, मैंने, मेरे पास आई ड्रॉप थे तो <laughs> मैंने उसमें ही पानी भर के रखे हैं ताकि वो ड्रॉप ड्रॉप उसमें डालने में ईजी हो। तो यहाँ मैं मीडियम भी mix कर रही हूँ, आप देख रहे हो गौर से, मैं मीडियम भी mix कर रही हूँ। सिर्फ पानी मत mix कर देना, वैसे कलर ख़राब हो जाते हैं। तो मीडियम देखिए, जैसे कि आधा सीसी मैंने कलर डाला है तो उसके हाफ मैंने मीडियम डाले हैं और उसके हाफ मैं यहाँ वाटर यूज़ कर रही हूँ। आप सुन रहे हो मैं क्या कह रही हूँ, आधा सीसी कलर, उसके आधा मीडियम और उसके आधा पानी। ये तीनों आप एकदम अच्छे से एक कपड़े में इसको बंद कर लोगे शीशी को, फिर सेक करोगे। ऐसे नहीं सीधे सीधे मत कर लेना, नहीं तो अगर कलर लीक होंगे कपड़े ख़राब हो जाएंगे।
तो आप क्या करना, इसको एक कोई भी एक कपड़े में इसको बंद करके फिर से करना लगभग एक मिनट के लिए। एक मिनट के लिए आप इसे करोगे ना सेक तो सब कलर, मीडियम, वाटर सब इक्वली मिक्स हो जाएंगे। देखिए, और इसको जस्ट नहीं खोल देना है, बस थोड़ा देर इसको रहने दो, स्टेबल होने दो, कलर को नीचे बैठने दो, फिर खोलना है। देखिए अब कितने अच्छे से ये मिक्स हो गए हो गए। अब इसको आप जैसे चाहो वैसे चलाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए मैं चला के भी यहाँ नीब से दिखा देती हूँ। देखिए कितने इजी चल रहा है। कैसे आप नहीं बोलते हो नहीं चलते, चलते हैं, बस थोड़ा सा नीब कलर को समझने की देरी है, चलेंगे, बिल्कुल ही चलेंगे। देखिए और जितने भी कलर आते हैं सब आप ऐसे ही चलाओ, सारे चलेंगे। देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखिए बिल्कुल चलेंगे। तो आपको ये जानकारी कैस, कैसे, कैसा लगा वो ज़रूर आप मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगले वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि किस तरह के कपड़े पे किस तरह का कलर चलेगा। वैसे मैं दो तीन कपड़े लेके ही आऊँगी, हर तरह के लीलन, तसर, कॉटन सारे, और उस पर मैं सब अलग-अलग तरह से कलर बना के आपको दिखाऊँगी। तो पूरा वीडियो मेरे साथ बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.